राजधानी पटना के गांथी मैदान में 12 अक्टूबर यानी की आज रावन वद का कारिक्रम आयो जित होगा रावन वद की साड़ी तैयारियां पूरी कर ली गई है पटना का रावन दहन इस बार पिछले बार के रावन दहन से अलग और अधिक रोचक होने वाला है इस बार का रावन दहन के लिए पुतले की लंबाई 80 फीट रखी गई है रावन की लंबाई पिछले बार से अधिक है वहीं कुमकरन और मेगनाद से 5 फीट लंबी है कुमकरन की लंबाई 75 फीट और मेगनाद की लंबाई 70 फीट है गांधी मैदान में ड्राम भक्त हनुमान का प्रवेश उड़ते हुए होगा बता दें गांधी मैदान में पूरे 45 मिनट का आतिश बाजी होगा जानकाडी के अनुसार हनुमान उड़ते हुए आएंगे और नगर भ्रह्मन करेंगे हनुमान मा सीता को ढूंडने के लिए सरकों पर निकलेंगे फिर नगर भ्रहमन से लोट कर वापस नागा बाबा ठाकुरबाडी आएंगे जिसके बाद ठाकुरबाडी से लंका दहिन और रावन वद के लिए भगवान श्री राम की सेना की सोभा यात्रा निकलेगी सोभा यात्रा निकलने से पहले सुन्दरकांड का पाठ होगा सोभा यात्रा के गांधी मैदान में पहुचने के बाद भगवान राम की सेना अश्रोक वाटिका से माता सीता को छुड़ा कर लंका दहन करेगी बता दें कांधी मैदान में आश्रो कुवाटिका की तयारी भी की गई है दशारा कमीटी ट्रस्ट के अध्यक्षने से लेकर बताया कि कारिक्रम का उद्खाटन राजपाल राजवेंद्र विश्वनात आल लेकर करेंगे कारिक्रम में मुख्य मंत्री नितीश कुमार विधान सभाध्य चिनंद की शोड यादव विजय चौधरी अकलेश प्रशाद यादव समेत कई नेता मंत्री मौजूद रहने वाने हैं वगी आम जनता के लिए गेट संख्यां 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 12 खुला रहेगा मीडिया बंदों की स्विधा के लिए समुचित व्यवस्था की गई है गांधी मैदान के दक्षिन पस्चिमिस्तत गेट संख्यां 13 से मीडिया बंदों का प्रवेश होगा दिनांक 12 अक्टूबर को एक बजे के उपरांत गांधी मैदान पटना की तरफ वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा बेरो डिपोर्ट न्यूस पी आर लाइज पटना